Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and welcome to To Do project in React.js। जी हाँ गाइस, तो I am super excited क्योंकि आज फाइनली हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट होने जा रहा है in our React series and I know आप लोग भी उतने ही ज्यादा एक्साइटेड होंगे। तो बताना चाहूंगा गाइस, हमारा ये जो टू do application है ये लाइक बहुत ही ऑसम है क्योंकि ये first of all it's version 19 जो कि अभी तक ऑफिशियली एकदम रिलीज भी नहीं हुआ, स्टिल ये अपने रिलीज कैंडिडेट स्टेज में है। ठीक है, तो वर्जन 19 में आप टू do application कैसे क्रिएट कर सकते हो, सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज ये। Then second मैं आपको ये बताऊंगा best practices कैसी है जो आपको फॉलो करना चाहिए जब आप टू do application create करते हो। थर्ड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आएगा जब कीज के साथ हमें कैसे खेलना है, क्योंकि वो एक ऐसा इंपॉर्टेंट चीज है जो no matter what being React developer आपको पता होना जरूरी है। एंड फोर्थ, मैं आपको गाइस ये जो टू do application है इसको मैं आपको 5 वीडियो में बताने वाला हूं, जहां पे एवरीडे हम कुछ न्यू सीखेंगे। लाइक इन डे 1 हम ये देखेंगे कि कैसे हम टू do application create कर सकते हैं। एक नॉर्मल जहां पे इनपुट फॉर्म में आप कुछ भी डेटा फिल कर रहे हो, एंटर हिट कर रहे हो तो वो डेटा सबमिट हो रहा है, तो उसके पीछे का लॉजिक क्यों है, I mean क्या है, राइट, ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसमें कुछ वैलिडेशन देखेंगे कि एम्प्टी कोई ऐड नहीं कर सकता, सेम डेटा को कोई वापस से ऐड नहीं कर सकते, तो वो सारी चीजों को हमें एकदम अच्छे से समझना है। बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या वो देखेंगे। इन our day 2 guys हम देखेंगे डेट एंड then time को हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जिसमें गाइस आपका सेट इंटरवल, टाइमिंग इवेंट्स आएंगे, आपके यूज इफेक्ट आ सकता है, बहुत सारी चीजें हैं जो तब आपको भी समझना होगा। क्लीन अप फंक्शंस ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Then on day 3 हम ये देखेंगे कि delete functions and then clear all button को हम कैसे टैकल कर सकते हैं, एंड उसके पीछे भी एक लॉजिक है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। And then guys on day 4 हम ये देखेंगे कि कैसे हम हमारा जो सप्रेशन ऑफ कंसर्न होता है, जो हमारा फॉर्म है उसको हम रीयूजेबल कैसे बना सकते हैं। बेसिकली हमारा टू do application को हम कंपोनेंट में डिवाइड कर देंगे, you know, because React is all about your components, तो वो जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। And then on next day हम ये देखेंगे कि कैसे हम इसमें जो भी टास्क अगर हम जब टिक करते तो वो कंप्लीट हो जाता है, तो उसके पीछे का रीजन क्या है। I know अब आपको लग रहा होगा तो बहुत ही ज्यादा इजी है, बट नहीं गाइस, इसके पीछे भी एक लॉजिक है। एंड ऑन that day, उस दिन मैं पूरा जो हमारा टू do application उसको कंप्लीटली रीराइट लिखने वाला हूँ। I mean पूरा चेंज हो जाएगा सब कुछ, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा the best way to pass keys in our React application. No matter what, keys बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जो डे होगा ना जब मैं आपको चेकलिस्ट वाला बताने वाला हूँ, कंप्लीटेड वाला टास्क, उस दिन वापस से लाइक जितना भी हमने पिछले 4 दिन में किया था उसको वापस हम रिफैक्टर करके मॉडिफाइड कर देंगे। एंड then उसका नेक्स्ट डे होगा कि हम उसको कैसे लोकल स्टोरेज में ऐड करें, ताकि गाइस आप जब भी उसको रिफ्रेश करो फिर भी डेटा ऑलवेज उधर ही परसिस्ट उधर ही आपको मिले। And then on the last day हम ये देखेंगे कि उसको हम फ्री एंड then paid में कैसे होस्ट कर सकते हैं। तो बिलीव मी गाइस, ये वीडियो बहुत ऑसम होने वाला। If you are a beginner या अगर आप इंटरमीडिएट हो तो गाइस ये आपके लिए, अगर आप एक एडवांस वाले हो तो तब भी आप देख सकते हो। बट मैं इतना कहना चाहूंगा, अगर आप अपने आप को intermediate and then advance developer समझते हो React में, then video आप जरूर देखिए। लेकिन वीडियो को देखने से पहले I mean जो मेरा इनिशियल पार्ट होगा हर एक वीडियो में मैं ये बताऊंगा आज हमारा डे इतना है एंड ये टास्क जो है आज हम इंप्लीमेंट करने वाले, ये फंक्शनैलिटी को हम इंप्लीमेंट करने वाले। That is your job guys. If you are intermediate and then advance developer, then video को करना पॉज, एंड I know आप बहुत इजीली कर लोगे, एंड वीडियो को कीजिएगा पॉज एंड आप उसको ट्राई कीजिए, एंड जो सप्रेशन ऑफ कंसर्न है एंड then जो चीजें उनको आप इंप्लीमेंट जरूर कीजिएगा। But guys if you are an absolute beginners then good news, आपको बहुत कुछ मजा आएगा, इतना तो मैं गारंटी दे सकता हूं। अभी तक आपने जितने भी टू do देखे होंगे उससे ये हटके होने वाला है, एंड इस वीडियो में आपको इतना सब कुछ पता चलेगा जो I guess आपने सोचा भी नहीं होगा, अरे यार ऐसा भी हो रहा है क्या, समझ रहे हो। तो या गाइस मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। प्लीज ये जो मेरा React सीरीज है इसको भर भर के अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम, आपके व्हाट्सएप, जहां आप हो सकते हो शेयर कीजिए। आप मुझे टैग कर सकते हो, मैं अपनी स्टोरी में भी शेयर कर दूंगा। So guys if you are feeling excited then guys please subscribe करना मत भूलिएगा, क्योंकि it's just the beginning. जब हम और एडवांस होंगे तो और क्या क्या आएगा आप इमेजिन कीजिए, ठीक है। तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो ऑलराइट गाइस, अब हम चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे एंड आज हमारा है डे 1, तो let's do our to do application.
Alright guys, तो आप देख सकते हो कि हम हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड हमारा जो टू do application है कुछ इस तरीके से दिखने वाला है। बेस्ट पार्ट देखो, मैंने यहाँ पे चेक अनचेक डिलीट कर सकता हूँ, ऐड कर सकता हूँ, है ना। एंड वापस चलो मैं एप्पल ट्राई करता हूँ, ऐड नहीं कर सकता, फ्री वाला भी ऐड, I mean empty भी ऐड नहीं कर सकता, डिलीट कर सकता हूँ, check uncheck check uncheck and then again मैं जितना भी रिफ्रेश करूँ data will be always there and date and time perfectly एकदम रियल टाइम जो मेरा अभी ये टाइम दिख रहा है वही यहाँ पे चल रहा है। तो ये सब कुछ कुछ कमिंग 4 एंड 5 डेज में हम बनाने वाले हैं एंड हर एक दिन बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। वैसे तो मैंने जितने भी ये Playlist में वीडियोस अपलोड किए हर एक वीडियो उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आगे जाके जब आप एडवांस प्रोजेक्ट पे काम करोगे हर एक छोटी सी छोटी चीज़ें जो मैंने यहाँ पे एकदम डिटेल्स में बताई है वो काम आने वाला है। It just आपको अपना माइंड को एकदम कूल रखना है एंड ये सोचना है कि अच्छा इसको मैं ऐसे कर सकता था, अच्छा इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ। तो ये वाला जो थिंकिंग है ये अब आपको अपना जो है स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो कल की वीडियो हमने कुछ इतना देखा था एंड हमने देखा कि React आइकन्स हम कैसे यूज़ कर सकते हैं एंड I hope आपको मज़ा आएगा उस React आइकन्स को देख के, ठीक है। सो मैं चलता हूँ अपने VS Code editor पे and here you can clearly see कि कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो गाइस करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले एक सेकेंड, सबसे पहले गाइस आपको एक देखो प्रोजेक्ट हम ऑलरेडी बना चुके हैं, I hope आप मेरे सीरीज़ को फॉलो कर रहे हो एंड अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड एक React का एप्लीकेशन आपको बनाना, सिंपल वर्जन 19 हम काम कर रहे हैं, जहाँ पे here we have this source, ठीक है। सोर्स के अंदर हमने एक प्रोजेक्ट करके फोल्डर बनाया हुआ है, उस फोल्डर के अंदर भी मैंने एक और फोल्डर बनाया है जिसका नाम मैंने दे रखा है what to do. तो अब आपको एक टू do करके फोल्डर बनाना है एंड उसको मैं फर्दर अगर एक्सपेंड करता हूँ, एक सेकेंड, तो एक सेकेंड मैं यहाँ पे लेके दिखाता हूँ आप लोगों को, देख लीजिए। सो now project को भी फर्दर अगर मैं एक्सपेंड करता हूँ तो उसके अंदर भी मैंने कुछ फाइल्स बना रखे। बाय the way ये जो help.jsx आपको दिख रहा है, ये आपको पता चलेगा जब भी हम टू do application में कुछ काम कर रहे होंगे एंड जब हमें ये लगता है अरे यार ये चीज़ तो मैंने जावास्क्रिप्ट में पढ़ी थी लेकिन रिएक्ट में ये कैसे काम कर रहा होगा, इसके पीछे की लॉजिक क्या होगी, तो वो help.jsx के अंदर मैं आपको बताऊंगा। आप अभी फिलहाल आप इसका टेंशन मत लीजिए, आपको मेन है ये जो todo.css ये आपको ध्यान में रखना है। वाई? क्योंकि todo.csx के अंदर मैंने सारा जितना भी हमारा CSS का पार्ट है कंप्लीट मैंने इस पर लिख के रखा हुआ है। And one more thing make sure करना कि Source Code तो मैं आपको प्रोवाइड कर ही रहा हूँ, एंड बाकी जितने भी आपके CSS वाले फाइल होंगे कंपोनेंट्स के अंदर, let's say we have this eb.css मैंने डिलीट कर दी, netflix.css पूरा कंप्लीटली मैंने कमेंट आउट कर दिया। एंड जैसे आपको जहाँ भी आपके CSS के फाइल आप उसको कमेंट आउट कर दो, क्योंकि ये ग्लोबल काम कर रहे हैं। एंड आप जो टू do application में अगर कुछ let's say button पे काम करते हो तो यहाँ पे हमने बटन के साथ खेला हुआ था तो वो बटन का स्टाइल वहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, तो फिर मिसमैच हो जाएगा। इसलिए हमें बस क्या करना है, सारे CSS को हटाना है, है ना। एंड then हम सिंपल टू do पे मैंने todo.css रखा एंड इसी पे ही मेरे सारे CSS होने वाले। And main.jsx sorry main dot we have CSS somewhere, sorry it's an index.css, and जिसमें कुछ छोटे से मैंने इतना कुछ कोड रखा हुआ है, बस सिंपल। ये जब मैं आपको टेलविंड सिखा रहा था तब का था ये, तो टेंशन नहीं लेना। ऑलराइट गाइस, तो I hope आपको पता चल गया होगा। So now to do folder के अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट कीजिए आप जल्दी से, that is todo.jsx, todo.jsx। अब हमें यहाँ पे चलना है एंड मैं बताना चाहूँगा मैंने पूरा यहाँ पे आप लोगों के लिए पूरा रखा हुआ है चीज़ें कि डे 1 में हम क्या करेंगे, डे 2 में क्या करेंगे, डे 3 में क्या करेंगे। सो गाइस आप देख सकते हो इन डे 1 हमारा काम है creating a simple to do list in React with best practices, जहाँ पे सेटअप अ React Project जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। एंड गाइस स्टिल अगर आपको नहीं मालूम तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ये जो सेकंड वीडियो था React installation and creating a first website version 19 वाला, प्लीज़ इसको आप चेकआउट जरूर कीजिएगा, ठीक है। ऑलराइट, मैं अब यहाँ पे चलता हूँ, आपका ये डाउन ये क्लियर हो गया। Then create the main to do component, we need to create a to do form. And by the way to do form क्या है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, ध्यान से देख लीजिएगा। और perfect, see this is our one main component, perfect. This is our one component, एक सिंपल एक h1 है। This is our another component जो हम डे 2 में देखेंगे, ये एक डे 2 का है। Then ये अब आपको जो दिखाई दे रहा है ये है आपका एक अलग कंपोनेंट जो आज के दिन हम देखने वाले हैं। एंड ये जो पार्ट दिख रहा है ये भी आपका एक अलग कंपोनेंट जो हम आज के दिन देखने वाले हैं। एंड ये जो पार्ट दिख रहा है एंड ये वाला, ये क्लियर ऑल, ये हमारा अलग वीडियो है जो हम तीसरे दिन में देखेंगे। एंड साथ ही साथ ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये वाले, ये एंड then ये, तो ये आप देख रहे हो गाइस, ये दिखने में एक जैसे जो कि हम डे 3 में देखेंगे, बट इतने सारे कंपोनेंट मुझे लगने वाला। वन मेन पेरेंट कंपोनेंट, इसमें एक H1 मुझे लगेगा, ये हम कल के दिन देखेंगे अलग कंपोनेंट। ये टू do form आपका एक अलग कंपोनेंट है, ये टू do list आपका अलग कंपोनेंट है, and this is your another component. तो ये अलग अलग कंपोनेंट आपका इस तरीके से काम कर रहा है। And obviously to manage state we need use state, क्योंकि अभी तक देखा भी हम देखा ही सिर्फ उतना है हमने। एंड बाकी तो फॉर्म वैलिडेशन देखना है कि एम्प्टी हो ना हो या दोनों सेम ना हो। And discuss the best practice, वो तो मैं आपको करूंगा ही, उसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, राइट। ऑलराइट, तो चलो काम करते हैं। लेट्स थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले चलता है एक्सपोर्ट कॉन्स्ट टू do, है ना। एंड गाइस किसी को कुछ भी अगर डाउट आ रहा है ना, बेफिक्र होकर आप नीचे कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो रिटर्न में चल देता हूँ यहाँ पे सेक्शन जिसको मैंने क्लास दे रखी है। एंड the beauty is कि मैं CSS को पहले इंपोर्ट कर लेता हूँ ताकि मुझे उसका सजेशन आ जाए यहाँ पे, है ना, तो मज़ा आ जाएगा फिर। To do dot CSS, perfect. Alright, now the beauty is कि अब मैं यहाँ पे एक सेकेंड, ये क्या आ गया, here we have a to do container, perfect. इसके नीचे मैं चलता हूँ, याद है हमारा वो पार्ट, तो मैं हेडर कर देता हूँ। We have a H1 and we have a to do list, simple. यहाँ पे अब आपका वो आ जाएगा नेक्स्ट डे आपका date, here we will have our date, जो कि हम बाद में देखेंगे, बट फिलहाल अभी इसका टेंशन नहीं है। Then guys we have our one section, इसको एक क्लास दे दीजिए फॉर्म करके, ठीक है। इसके अंदर हम चलते हैं, let's create our form, ठीक है। एक्शन की हमें बिल्कुल भी कोई नीड नहीं है, ठीक है, बट जब भी कोई फॉर्म को सबमिट करेगा तब हमें एक इवेंट फायर करना है, जो मैं थोड़ी देर में बताता हूँ। But let's create one div and let's have one our input, ठीक है। गाइस इसको क्लास नेम दे दो और टू do input, है ना। एंड ऑटो कंप्लीट जो है इसका वो हम ऑटो कंप्लीट को ऑफ कर देते, ठीक है, या ठीक है, या this is it. ये हमारा गाइस वो फॉर्म आ जाएगा। Let's have our div over here and let's go with our button. No matter what, form के अंदर जब भी कोई बटन आप लिखोगे, मेक श्योर आप उसका जो टाइप उसको सबमिट कीजिए। इवन आप यहाँ पे इनपुट भी लिख सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पे। And let's go with add task, and इसको कुछ क्लास नेम दिया है क्या, टू do button होगा, it may be, right. Alright, so अब हम इसको गाइस एक काम करते हैं, हमारा जो मेन app.jsx है वहाँ पे ऐड करते हैं। एंड आप देख सकते हो कि मैं ऑलरेडी इसको ऐड कर चुका हूँ and it's not a big deal. Simple component add करना है एंड then आपको इंपोर्ट करके रख देना है। एंड अगर ये कैसे हुआ बोलने से कंट्रोल हिट करोगे तो बाय डिफॉल्ट आपको मिल ही जाता है वो, ठीक है। तो मैं अगर ओके तो कुछ आपको ऐसा दिख रहा है। एंड मैंगो एक सेकेंड, मैंगो तो लिखा है मैंने, एप्पल, ठीक है। अब the thing is कि मैं चाहूँ कुछ भी लिखूँ मुझे कुछ होने वाला नहीं है यहाँ पे, राइट। क्योंकि एक मेजर थिंग आपको ये पता होना ज़रूरी है कि in React everything is an component, and जब भी कोई डेटा है जिसकी वैल्यू अगर चेंज होने वाली है then we need state. अभी हमारे केस में ऑब्वियसली मैं जब भी यहाँ पे इनपुट फील्ड में कुछ भी लिखता हूँ एंड then मैं एंटर हिट करता हूँ तो वो कहीं ना कहीं मुझे स्टोर करना है, एंड वो जो डेटा मैं स्टोर कर रहा हूँ, राइट, जो डेटा मैं स्टोर कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पे एप्पल नहीं लिखा था मैंने, तो वो वापस यहाँ पे ऐड हो जा रहा है। तो वो कैसे ऐड हो रहा है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, तो वो सारी चीज़ों के लिए गाइस हमें स्टेट लगने वाली है। तो मैं वापस यहाँ चलूँगा, अब ध्यान से देखना। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझना ज़रूरी है कि कैसे मैंने यहाँ पे जो भी लिखा उसको मैं एक स्टेट पे स्टोर कर रहा हूँ, एंड कैसे मैं वो जो डेटा है यहाँ पे वन बाय वन एक के नीचे एक उसको मैं डिस्प्ले करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये अगर आपने गाइस जावास्क्रिप्ट में किया है तो सेम वही कॉन्सेप्ट वही लॉजिक हमें रिएक्ट में भी इंप्लीमेंट करना होगा। एंड मैं हाईली रिकमेंड करना चाहूँगा आपसे कि मेरा एडवांस कोर्स जो है, जावास्क्रिप्ट एडवांस कोर्स का जो मेरा पहला ही प्रोजेक्ट है वो मेरा इसी के ऊपर है, तो प्लीज़ इसको आप एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, नहीं तो इसके एंड में आपको मिल जाएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ, let's go with input value and then set input value, right. And यहाँ पे let's go with use state. And इतना याद रखो कि ये जो इनपुट वैल्यू है वो किसके लिए है, इसके लिए। तो यूज़र क्या टाइप कर रहा है उसका डेटा तो मुझे चाहिए, एंड उसको पाने के लिए मैंने ये स्टेट बनाया है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड एक चीज़ देखना, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो जब हम एक्चुअल में फॉर्म पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, है ना। अभी फ़िलहाल तो ये कुछ आएगा नहीं, बट यहाँ पे आप एक चीज़ देखना, the moment मैं अगर इसमें वैल्यू एट्रीब्यूट ऐड करता हूँ, बेसिकली रिएक्ट में तो प्रॉप्स बोलेंगे because it's like ये अब आपका एक JSX है। सो यहाँ पे वो जो मेरा इनपुट वैल्यू है, वैसे तो आ जाना चाहिए था भाई साहब को, इनपुट वैल्यू आ गया, चलो ठीक है, देख लीजिए। The moment मैंने एक स्टेट वेरिएबल को यहाँ पे ऐड कर दी एंड इसकी जो इनिशियल वैल्यू फिलहाल के लिए मैं जीरो कर दी, I mean empty string कर देता हूँ। अब देखना मुझे एक एरर आएगा यहाँ पे, एंड या ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यू वाले आपसे पूछ सकते हैं कि भाई ये क्या हो रहा है यहाँ पे। You provided a value prop to a form field without an on change handler and this will render a read only field. If the field should be mutable use default value, otherwise see either on change or read only. हालांकि यहाँ पे एक और चीज़ आना चाहिए था जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, एंड that is कि अब आप अनकंट्रोल्ड एलिमेंट को कंट्रोल्ड एलिमेंट बनाने जा रहे हो, क्या आप ये चाहते हो? ये हमसे पूछते हैं, ठीक है। तो मैं आप देखना यहाँ पे, अब मैं चाहूँ कुछ भी टाइप करूँ, देखो गाइस मैं टाइप कर रहा हूँ लेकिन मैं अब कुछ भी टाइप नहीं कर सकता। This is the beauty and ये इंटरव्यू वाले आपसे पूछते हैं, because क्या हो रहा है, ऑन एवरी रेंडर मैंने वैल्यू चेंज कर दी है, And input value by default क्या है, एक एम्प्टी स्ट्रिंग है। तो चाहो अब मैं कितना भी कुछ भी कर लूँ, ये ऑलवेज एक एम्प्टी स्ट्रिंग रहने की कोशिश करता है, इसलिए मैं कुछ टाइप नहीं कर पा रहा। But now we have on change handler या बेसिकली इवेंट आप इसको आप बोल लिए। एंड यहाँ पे देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये। The thing is मैं यहाँ पे एक fat arrow function basically call back function है, जिसमें बाय डिफॉल्ट ये तो आपको मालूम है कि हमें ऑलवेज इवेंट्स मिलते हैं। एंड React वो सिर्फ एक इवेंट ना हो कि वो एक सिंथेटिक इवेंट होता है। एंड मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर एकदम डिटेल में वीडियो बनाया था what is this synthetic event बोल के, एंड I guess वो आपको मिलेगा हमारे ये इवेंट हैंडलिंग इन React.js, ये हमारा जो 23rd number का वीडियो है, इस वाले वीडियो को आप एक बार देख लीजिएगा, पूरा आपको आइडिया आ जाएगा ये सिंथेटिक इवेंट्स एंड ऑल क्या चीज़ होती है, ठीक है। The moment ये आपको मिल जाता है तब आप यहाँ पे एक चीज़ कर सकते हो, एंड that is आप एक फंक्शन को कॉल कर सकते हो, let's say handle input change, जिसमें what we can do is event dot target dot value. And I hope अगर आपने जावास्क्रिप्ट पहले ट्राई की है then ये तो आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि in our event object we have this target property and inside our target property we have our value property. तो अब ये हैंडल इनपुट चेंज मैं यहाँ पे जाऊँगा, ठीक है, const handle input change. Now मेरा मेन मकसद ये है जब भी यूजर कुछ भी टाइप करता है the moment अगर एक भी की को उसने प्रेस की तो ये जो इवेंट है वो फायर होगा। एंड मुझे खाली सेट इनपुट वैल्यू पे मुझे क्या करना होगा, ये वाली वैल्यू जो मुझे मिल रही है कहाँ से मिल रही है, ऑब्वियसली यहाँ से मिल रही है। यूजर जो भी टाइप कर रहा है उस वैल्यू को मैं अब यहाँ पे गेट कर रहा हूँ, राइट, उसको मैं यहाँ पे इस तरीके से अपडेट कर दूंगा। तो the moment एक भी की मैंने प्रेस की, ये एम्प्टी स्ट्रिंग से उसकी वैल्यू इस वाले वैल्यू से अपडेट हो जाएगी। सो अब ये मेरा बन गया है इनिशियल एलिमेंट या initial data. And the moment मैंने कुछ भी की प्रेस की, now that will become my current data for this state variable. अब कोई प्रॉब्लम नहीं मुझे, ना तो वो एरर आएगा ना तो वो फालतू का कुछ दिखाएगा। रिफ्रेश करते सब गायब हो गया। एंड the beauty अब ये है कि मैं यहाँ चलता हूँ, here we have this component. Guys if you don't know please इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, बहुत ईजिली इसको इंस्टॉल कर सकते हो, you know dev tool से फॉर React, जिसमें to do, right. See we have one state, यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो। एंड ओके, इसको जूम कर दो तो परफेक्ट, मैं यही चाह रहा था, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक स्टेट दिख रहा है आपको इस जगह पे, राइट। तो मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, लिखता हूँ mango, and boom guys, see here we have our mango. And बहुत क्लियरली देख सकते हो कि वो एक हुक्स है, यूज स्टेट आपका एक हुक है जिसमें एक स्टेट है जिसमें मैंगो ऐड हो गया। अब उसी तरीके से let's go with apple, enter hit करता हूँ, वापस से वो री रेंडर हो गया है जिससे सब गायब हो गया। वापस से री रेंडर हुआ एंड वो सब गायब हुआ।
एंड फिर मैं लिखता हूँ यहाँ पे let's say orange, ये देखो मुझे ऑरेंज मिल रहा है, फिर मैं एंटर हिट करूँगा, फिर गायब। The reason यहाँ पे वो री रेंडर हो रहा है ये आपको लग सकता है, हाँ होता तो एक्चुअल में री रेंडर भी है, बट वन मोर थिंग आपको ये ध्यान में रखना है, जब भी आप फॉर्म के साथ काम करते हो, राइट, आपका फॉर्म ऑलवेज पेज को गाइस क्या करता है, बाय डिफॉल्ट रिफ्रेश कर देता है, मतलब वो हमें नीचे एक डिफॉल्ट बिहेवियर है फॉर्म का। तो ऑन सबमिट, जब भी कोई फॉर्म को करेगा submit, we need to call one event, let's go with handle and form. And मैंने बहुत अच्छे से वो इवेंट हैंडलिंग में बताया था कि जब भी आप कोई भी इस तरीके से इवेंट बेसिकली फंक्शन का नाम लिख रहे हो इन रिएक्ट, तो उसका नेमिंग कन्वेंशन क्या है। Let's say we need to always use this handle, and जब आप कोई इवेंट पास करो then आपको ये ऑन लिखना पड़ता है, then ये कैमल केस में होना चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई थी event handling in React JS, तो प्लीज़ उसको चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। एंड अब ये जो पार्ट है इसको कॉपी कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे चलता हूँ, सो कॉन्स्ट ये है ना, तो सबसे पहले एक काम कर लेते हैं जल्दी से, एंड that is यहाँ पे फिर से we need that event है ना, synthetic event and event. So we have our event dot, do we have pre defined, नहीं यार आता ही नहीं वो प्री डिफाइंड वाला, प्रिवेंट डिफॉल्ट। हाँ ये एक मेथड है जो बाय डिफॉल्ट हमें इवेंट प्रोवाइड करती है ताकि फॉर्म का जो डिफॉल्ट बिहेवियर है हम उसको प्रिवेंट कर सके, राइट। देखो यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है, it means कि फॉर्म ऑलरेडी जा चुका है। तो वो मैं एक बार हटाना चाहूँगा एंड एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं चाहूँ तो एप्पल लिख के एंटर हिट करूँ, कुछ नहीं होगा। देखो ऐड टास्क करूँगा, कुछ नहीं होने वाला, वो उधर ही है, वो उधर ही है बस। अब मुझे क्या चाहिए कि जब भी यूजर कुछ लिख रहा है, एप्पल लिखा, उसके बाद शायद वो मैंगो लिखेगा, उसके बाद शायद वो फिर ऑरेंज लिखेगा, राइट। तो वो मुझे एक एरे में स्टोर करना है, क्योंकि then once मैंने उसको एरे में स्टोर कर दिया तो फिर बहुत इजीली मैप मेथड की मदद से एक वन बाय वन में उसको डिस्प्ले करा सकता हूँ। एंड हमारा ये जो रिएक्ट, जब मैंने आपको बताया था कि हम dynamic values in JSX, React conditional rendering, Netflix का पूरा बताया था बहुत अच्छे तरीके से, तब मैंने आपको दिखाया था कैसे आप नेटफ्लिक्स का डेटा को, देखो Netflix series card creation, Netflix card reusable, जो भी हो आप इसको प्लीज़ एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, है ना। तो देख लीजिए अब मैं क्या करता हूँ, मुझे किसी तरीके से यूज़र क्या टाइप कर रहा है उसका डेटा तो मुझे मिल गया, वो इसके अंदर है, राइट। तो अब उस डेटा को वन बाय वन मुझे एरे में स्टोर करना है, वो मैं कैसे कर सकता हूँ। देखो अगेन मुझे एक वेरिएबल चाहिए जिसमें मुझे डेटा को स्टोर करना है। पहले में यूजर ने लिखा एप्पल, मुझे उसको स्टोर करना है। उसके बाद यूजर ने लिखा मैंगो, तो एप्पल के बाद फिर मुझे मैंगो स्टोर करना है। It means एक वेरिएबल जिसकी वैल्यू कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहेगा जब जब यूजर कुछ भी टाइप करने वाला है हमारे इनपुट वैल्यू में। Again we need an state, हमें फिर से एक स्टेट चाहिए गाइस।
यही चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि React में आपको स्टेट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। So let's go with the task, set task कर देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, equal to use state, else इसके बिना आप कैसे करोगे बताओ। एंड मुझे एक एरे चाहिए होगा, this is it, मैंने एक एरे बना दी। अब ध्यान से देखना मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, what I will do is सबसे पहले तो इफ क्या मेरा ये जो इनपुट वैल्यू है अगर ये एम्प्टी है then return, मतलब डेटा को स्टोर मत करना, ठीक है, परफेक्ट। Now अब ये जो मेरा सेट टास्क है इसमें मैं कैसे मेरा जो डेटा ऑलरेडी पहले भी यूजर ने कुछ लिखा होगा उसको मैं रखूं एंड उसके साथ ही साथ जो यूजर नया डेटा लिख रहा है उसको एट the end में ऐड करते रहूं, तो ये फंक्शनैलिटी को मैं कैसे प्राप्त कर सकता हूं। तो एक सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप set task basically updated function use करते हो, इसमें आपको एक फंक्शन मिलता है जहाँ पे एक पावर है कि जो भी प्रीवियस डेटा है आप उसको एक्सेस कर सकते हो। इसका सिंपल मतलब कि करंट स्टेट को छोड़ के उसके बाद के जितने भी प्रीवियस स्टेट के डेटा है आप बहुत इजीली यहाँ पे गेट कर सकते हो। And let's call it previous, console.log, and मैं प्रीवियस आपको करके दिखाता हूँ हमें क्या मिल रहा है, इसकी नीड नहीं है मुझे, ठीक है। ऑलराइट, इतना मैंने किया। जब भी कोई फॉर्म को सबमिट करेगा तो मुझे ये डेटा मिलने वाला है। Let's see क्या मिलता है यहाँ पे, राइट। सो कंसोल पे क्या दिखा रहा है ये, ऑलराइट now कोई एरर नहीं है, परफेक्ट। फिलहाल अभी मैंने कंसोल पे रखा खाली, मैं लिख देता हूँ मैंगो एंड मैं एंटर हिट करता हूँ। ये देखो मुझे क्या आया, इस तरीके से एक एम्प्टी डेटा मुझे मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि मैंगो से पहले तो मैंने कोई डेटा कभी इंसर्ट किया ही नहीं था। तो वो जो ये वाला जो सेट प्रीवियस है, सॉरी सेट टास्क, इसमें जो ये प्रीवियस वैल्यू है उसने मुझे ये एक एम्प्टी एरे दी, क्योंकि फिलहाल टास्क का जो इनिशियल डेटा था वो ये था, initial value. And the moment मैंने मैंगो ऐड कर दी, अब इसका करंट डेटा ये हो गया एंड हमारा ये जो इनिशियल था वो अब उसका प्रीवियस हो गया। That's why मुझे ये डेटा वहाँ पे मिला, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, बहुत easily we have one spread operator. मेरे जितने भी प्रीवियस टास्क होंगे, एक काम करते हैं इसको प्रीवियस टास्क का नाम दे देता हूँ। एंड बाय the way यहाँ पे ना आप चाहो तो थापा भी लिख सकते हो, it doesn't matter. By default जो भी वैल्यू आप यहाँ पे देते हो वो प्रीवियस को ही मेंशन करता है, प्रीवियस स्टेट का जो भी डेटा। एंड मतलब मेरे जो भी प्रीवियस डेटा होंगे आप उसको एज it is रखिए। ये हम कर पाते हैं because we have spread operator with us. ये जो 3 डॉट्स आपको दिखाई दे रहा है ये है आपका spread operator. And don't worry, अगर आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है what is spread operator, तो कल की वीडियो में मैं वो जो हेल्प वाला बताया था ना उसमें मैं बताऊंगा। एल्स आप मेरे पुराने ये जो आपको टॉप पे दिखाई दे रहा है आप इनको चेकआउट कर सकते हो।
इसका सिंपल मतलब है प्रीवियस जो भी डेटा है उसको एक जगह पे सेट करके रखिए, ठीक है। फिलहाल अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे एरे में जो भी अगर डेटा रहेगा उसको आप एज it is रखिए, एंड जो अब मैं एक एक्स्ट्रा यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ इस तरीके से इनपुट वैल्यू, अब आप इसको ऐड कर दीजिए। इसका मतलब जो भी मेरे प्रीवियस एलिमेंट था उनको एज it is रखिए, बट जो न्यू वैल्यू होगा उसको एकदम एंड में आप उसको ऐड कर दीजिएगा। सो गाइस सिंपली अब कंट्रोल एस सेव कर दीजिए, यहाँ पे आइए, रिफ्रेश कीजिए एंड यहाँ पे नहीं कंपोनेंट्स पे चलते, ठीक है। सो टू do पे आपको क्लिक करना है, we have this state, तो let's go with apple, enter hit की and boom guys see here we have apple. हाँ, एंड आप देख सकते हो कि वो एक एरे है तो जीरो से स्टार्ट होता है, तो जीरो इंडेक्स नंबर पे we have apple, we have an apple. Then we mango को मैंने एंटर हिट की, मैंगो मुझे, अच्छा एक चीज़ यहाँ पे आपको थोड़ा सा परेशानी कर रहा है एंड that is कि मैंने मैंगो लिखा है ना, मैं वापस से अगर मैंगो लिखूंगा तो आप देखना क्या होता है। ये देखो तीन तीन बार मैंगो ऐड हो गया, क्योंकि मैंने दो बार क्लिक किया था, मतलब एक तो पहले ही मैंगो हो गया था, फिर मैंने दो बार टक टक कर दिया, तो आपको इस तरीके से दो मैंगो वहाँ पे ऐड आ गए। तो दो चीज़ें हैं जो मुझे यहाँ पे बॉदर कर रही है। सबसे पहले तो सेम डेटा को मैं वापस क्यों ऐड कर रहा हूँ, इसका मुझे एक वैलिडेशन चाहिए। And the second thing is the moment अगर मैं कुछ भी लिख के एंटर हिट कर दूँ वो एम्प्टी हो जाना चाहिए, ठीक है। ये दो चीज़ अब मुझे करना है वैलिडेशन। एक तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ कि एम्प्टी नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट ब्यूटी है कि अब मैं जितना भी एम्प्टी वाला करूँगा वो कभी ऐड नहीं होगा। एल्स अगर ये एक लाइन छोड़ दूँ ना मैं, तो ये देखो, देखा, अगर वो भी नहीं लिखता तो फोर्थ वाले पे देखो वो गाइस एम्प्टी को भी उसने स्टोर कर दिया। तो ये छोटी छोटी चीज़ों को हमें ध्यान में रखना है। नाउ अब इफ ध्यान से देखना, मैं कैसे ये पता लगाऊं, ये वाला पार्ट मैं कैसे ये पता लगाऊं कि मेरा ये जो स्टेट है इस पे यूज़र अभी जो लिखने जा रहा है वो मेरे इस स्टेट में ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा, बताओ कैसे पता चलेगा? बिलीव मी गाइस, एरे अगर आपने अच्छे से की होगी then आपको ये मालूम है कि हम ये बहुत ईजिली कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एरे में ऑलरेडी सेट ऑफ मेथड्स आपको मिलते हैं। लेट से अगर आपको फिल्टर करने हैं उसके सेट ऑफ मेथड्स है। लेट से अगर आपको सर्च करना है या फाइंड करना है उसके सेट ऑफ मेथड्स है। हमारे इस केस में आप ये कह सकते हो कि हमें सर्च करना है या हमें फाइंड करना है कि यूजर जो भी टाइप कर रहा है क्या वो हमारे इस स्टेट में, हमारे इस एरे में ऑलरेडी प्रेजेंट है या नहीं। So this is our array, right. तो ध्यान से देखो कैसे करता हूँ। This is our array and our array is nothing but our task, right. So मेरा ये जो टास्क है इस एरे में इंक्लूड्स करके हमारे पास एक मेथड है। अब ये बहुत इजीली चेक करेगा, मतलब यूजर ने क्या लिखा, इसके अंदर मैं जो भी वैल्यू लिखूंगा वो चेक करेगा। I mean ये जो मेथड का काम है ये चेक करना है कि ये जो भी वैल्यू है क्या टास्क वाला ये जो एरे है उस पर वो है या नहीं, वो एलिमेंट प्रेजेंट है या नहीं। तो फिलहाल मुझे कैसे पता कि यूजर ने क्या लिखा, कोई डाउट ही नहीं है। यूजर जब भी कुछ लिख रहा है मैं हैंडल इनपुट चेंज की मदद से उसकी वैल्यू को अपडेट कर रहा हूँ एंड वो इनपुट वैल्यू में अपडेट हो जाती है। So this is my input value.
I think इसको अगर मैं ऐसे कर दूँ, हाँ परफेक्ट, ठीक है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे कि लाइक अगर उस एरे में यूजर ने जो भी टाइप की वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, then return, do nothing but return, simple, right. And at the end में मुझे एक चीज़ करना है, एंड that is कि the moment ये जो सेट टास्क हम अपडेट कर देते हैं, मेरी ये जो सेट इनपुट की वैल्यू है वो क्या मेक श्योर करता है, ये एक अपडेटेड फंक्शन है, राइट। जो ये मेक श्योर कर रहा है कि मेरी ये जो इनपुट वैल्यू है उसकी क्या वैल्यू होनी चाहिए, राइट। एंड वही इनपुट वैल्यू को मैंने यहाँ पे सेट कर रखी है। तो अगर इसकी value, if you remember initially मैंने इसका क्या रखा था, एक एम्प्टी स्ट्रिंग रखी थी, that's why वो ऑलवेज एम्प्टी था एंड मैं जितना भी टाइप कर लूँ मैं कुछ कर नहीं पा रहा था। बस अब मुझे फिर से वही करना है। एक बार सब हो गया, समझ रहे हो, लाइक चेक भी हो गई एम्प्टी है या नहीं, एरे में जाके स्टोर भी हो गया, मेरा काम ही खत्म ना, हटाओ उसको जो भी लिखा यूजर ने। तो सेट इनपुट वैल्यू एंड मैं वापस उसको एम्प्टी कर दूंगा। ये पहला वैलिडेशन, ये दूसरा वैलिडेशन, ये तीसरा वैलिडेशन। I think ये जो तीन वैलिडेशन आप करोगे it's enough, you know. Let's say apple, perfect, see we have apple. Let's say mango, let's say orange, grapes, perfect. See मुझे कितने ऑसम तरीके से ये यहाँ पे मिल चुके हैं। अब let's see, हाँ अगर एड टास्क पे क्लिक करता हूँ, नहीं, एम्प्टी एरे नहीं हो रहे। ऑलरेडी आप वो तो देख ही चुके हो कि मतलब वो I mean क्या बोलते हैं हम उसको, जैसे लिख के एंटर हिट करता हूँ वो एम्प्टी हो जा रहा है, वो तो आपने देख ही लिया। बचा वो सेम, ठीक है, मैंगो लिख रहा हूँ, मैंगो ऑलरेडी हम ऐड कर चुके थे एंड this is it. अब आप देख सकते हो कि मैंगो जो है वापस से यहाँ पे ऐड नहीं हुआ, क्योंकि ये वाला जो मेथड है, ओके कहाँ गया, here we have this part, ये अपना काम कर रहा है। But there is still one problem and that simple problem ये है, दो वो यहाँ पे ऐड तो नहीं हो रहा है बट यहाँ से वो डिलीट भी नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे कि ये वाला जो पार्ट है, let's do something like this, जिसमें इसको ऊपर कर देता हूँ। एक सेकेंड, ये क्या हो रहा है, है ना, ऐसे करता हूँ एंड ये वाला जो पार्ट इसको कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे भी पेस्ट कर देता हूँ कि अगर भाई मैच हो गए फिर भी आप ये जो है उसको एम्प्टी कर दो, फिर रिटर्न निकलो, कुछ मत करना, बाकी रिफ्रेश। अब देखना फिर से, so here we have a apple, we have a mango and here we have a mango and boom guys, see ना तो वो इधर ऐड हुआ ना यहाँ पे वो अब एज it is हमें दिखाई दे रहा। मेरा ये काम हो गया। अब मुझे क्या करना है, ये जो मेरा एरे बन के रेडी हो गया तो मुझे वन बाय वन यहाँ पे डिस्प्ले कराना है। कितना ज़्यादा ईजी है एक एरे को डिस्प्ले कराना, हम ऑलरेडी नेटफ्लिक्स में दिखा चुके थे, I mean कर चुके थे। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ। सो ये था मेरा फॉर्म, फॉर्म से लेना देना नहीं, ठीक है, यहाँ पे हम चलते हैं। Let's go with one more section on order list, perfect, ठीक है। अब यहाँ पे मैं चलूँगा, ये UL आएगा यहाँ पे, उसके अंदर में अब वो जो मेरा टास्क है ये एक एरे है जहाँ पे मैं मैप मेथड चलाऊंगा एंड सिंपल है। अब सबसे पहले तो मेरा जो भी करंट टास्क है यहाँ पे, I mean जो मेरा करंट टू do होगा यहाँ पे मुझे मिलने वाला है and I will do the return part. And यहाँ पे बहुत ईजिली मैं LI के साथ अब खेलने वाला हूँ, जहाँ पे what I need, LI के अंदर I need one key, no matter what key आपको पास करना बहुत ज़रूरी है। फिलहाल के लिए गाइस मैं इंडेक्स रख रहा हूँ, हाँ फिलहाल के लिए मैं इंडेक्स रख देता हूँ। एंड ऑब्वियसली मैप में आपका जो सेकेंड आर्गूमेंट था वो इंडेक्स ही होता है। एंड इस li के अंदर मैं एक स्पैन टैग ले रहा हूँ जिसमें हमारा वो टेक्स्ट मुझे मिलने वाला है, तो मैं वो करंट टास्क, ठीक है, alright perfect. Then we have a button. And मैंने कल के वीडियो में ही आपको ये बताया था कि आप कैसे रिएक्ट आइकन्स के साथ खेल सकते हो। एंड हमारे प्रोजेक्ट में ऑलरेडी जो रिएक्ट आइकन्स है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ये देखिए it's already installed. And आप लोगों के लिए बताना चाहूँगा कि हम रिएक्ट 19 में काम कर रहे हैं, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे वर्जन 19, ठीक है, ऑलराइट। तो ये रिएक्ट आइकन्स आपको दिख रहा है यहाँ पे। एंड अब मैं चलता हूँ ओवर here. Still अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कल का वीडियो देख लीजिए। Let's go with React icons, है ना। आप सिंपली इसको इंस्टॉल कीजिए एंड यहाँ पे सर्च कीजिए चेक करके, बस सर्च करो, इतने सारे चेक आपको मिल जाएंगे। I think मैंने ये वाला यूज़ किया हुआ है and that is MD check करके कुछ तो भी मिलेगा आपको यहाँ पे। अब वो <laughs> इतने सारे चेक में MD check कौन है भाई। All right guys, I think ये वाला जो आपको दिख रहा है this one, ये है जो मैंने यूज़ की हुई है। तो आप देख सकते हो कुछ आपको या परफेक्ट इस तरीके से कॉपी करना है। एंड I think आपको दिख रहा होगा जो मैंने कॉपी की फिलहाल। इसको कॉपी करो एंड then इसको पेस्ट कर दो, यही काम है और कुछ नहीं है। तो इसको कर लेते हैं कॉपी, टॉप पे आइए, here we have this import, ठीक है। एंड बाय the way एक ही साथ में MD delete for ever करके भी है, वो भी आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। MD delete for ever ये वाला, इसको भी एंड इसको भी आप देखिए सेम है, दोनों हमारे सेम घर से है, तो आपको अलग इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं, आप यहाँ पे उसको पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। अब ये जो MD check है उसको यहाँ पे आइए, here we have this button and यहाँ पे आप यहाँ पे सेल्फ क्लोजिंग टैग बना दीजिए, ठीक है। ये एक हो गया। एंड यहाँ पे चलते हैं एंड अगर मैं MD check perfect इतना मैं कर देता हूँ। And okay yeah, so here we have a class called it's a check button and here also we have a class and it's called delete button, perfect, ठीक है। तो कितनी इजीली देखो गाइस, ये तो मुझे नहीं लगता कोई बड़ी बात थी, जहाँ पे एक एरे को कैसे लूप करके डिस्प्ले कराना था हमारे UI में, वो तो लाइक बहुत ईजी काम था ये। एंड एप्पल मैंगो मुझे मिल रहा है जो कि अच्छी बात है, बट डिज़ाइन में ये थोड़ा सा मार खा गया। <laughs> एंड the reason क्यों ये मार खाया बोलने से, here we have one more class. देखा गाइस CSS बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मैंने लिखा है to do and then item, so it may possible and boom guys, yeah orange grapes, perfect. देख लिए, अब आप देख सकते हो कितने ऑसम तरीके से मेरा ये काम कर रहा है। अब मैं वापस एप्पल लिखता हूँ, नहीं होगा। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। ये था हमारा डे 1 कि आप ये टू do application को कैसे बनाते हो। एंड मैंने आज इस वीडियो में जो कुछ भी आपको बताया, मेक श्योर आप इसको अच्छे से कीजिए। एंड don't worry, जब हम आगे आगे बढ़ेंगे इसको मैं और सिंप्लीफाइड करते जाऊंगा और इसको मैं बेटर करते जाऊंगा। बट आज इस वीडियो के लिए इतना ही, जहां पे एक फॉर्म, एक बटन, उसमें कुछ भी आप लिखो तो कैसे आप ऐड कर सकते हो, आइकन्स कैसे ऐड करना है, एंड ये सारी चीज़ों को आज आपको जानना जरूरी था। एक चीज़ ये है कि रिफ्रेश करते गायब हो जाएगा, राइट, क्योंकि वो हमारे लोकल स्टोरेज में सेव नहीं है या जहाँ भी डेटा होता है अपना डेटाबेस। बट आज हमने इतना कर लिया जो कि बहुत बड़ी बात है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि ये जो डेट एंड then जो टाइम है उसको हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जावास्क्रिप्ट की दुनिया में तो डेट एंड टाइम एक अलग टॉपिक है, पूरा एक आधा घंटे का। Then we have timing events, जिसमें set interval, set time out, ये वो एक अलग टॉपिक है एक घंटे का। तो वो सभी कल मैं आपको सिर्फ एक वीडियो में बताऊंगा कि वो सारी चीज़ों को आप रिएक्ट में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो and what are the best practices जिसको आपको फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope video बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा and it just the beginning. आगे आगे जब हम जाएंगे इतना चेंज इसको मैं कर दूंगा, आप बोलेगा ओ my God, क्योंकि अभी तो आपको लग रहा होगा अरे ये तो बहुत ईजी है, राइट, है तो ईजी ही, बट बहुत सारी चीज़ें जो अभी हमें करना बाकी है इस पर, तब आपको पता चलेगा नहीं यार। एंड एट the and वाला जो वीडियो होगा, जब मुझे इसको चेक करना है तब तो मैं पूरा कोड ही चेंज कर दूंगा, वापस से आपको पूरा लिखना पड़ेगा उस एक दिन में, है ना। क्योंकि अभी हम जो तरीका कर रहे हैं इसमें एक सही नहीं है ये, like to be very frank, इसमें मतलब कोड सब सही है, बट हम ये जो जिस तरीके से कर रहे हैं ना, एक तो सभी चीज़ों को एक ही जगह पे रखना, and the main thing is index ही मैं directly as a key use कर रहा हूँ, एंड जब मुझे चेक करना होगा तो मेरे पास कोई तरीका है ही नहीं, मैं कैसे यहाँ पे चेक कर रहा हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी हमें टैकल करना है, ठीक है, बट वो आपको आगे की वीडियो में पता चलेगा। बट आज जो मैंने आपको सिखाया ये आपको एकदम अच्छे से पता होना चाहिए, एक एक लाइन, एक एक वैलिडेशन के पीछे का रीजन एंड ऑल आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो गाइस वीडियो प्लीज़ अपने दोस्तों को भर भर के शेयर कीजिएगा, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक, आपको जहाँ पसंद हो आप मुझे टैग कर सकते हो। एंड Playlist को जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ऊपर से वर्जन 19 है गाइस ये, बाकी जगह आपको 18 मिलेगा, किसी ने अभी तक वर्जन 19 स्टार्ट भी नहीं किया होगा, राइट। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कुछ डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा। Next target is 1 million subscriber, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.